तो दोस्तों, टेक्नोलॉजी एक ऐसा स्पेस है जहाँ पे अगर आप बेहतर करते हो तो आप कंपटीशन से रिलेटिवली ज़्यादा पैसा कमा सकते हो। ये हर इंडस्ट्री का मंत्र है। स्टॉक मार्केट में भी यही सब चलता है। अगर एक स्टॉक ब्रोकर अच्छी ऐप प्रोवाइड करेगा तो ट्रेडर साथ रुकेगा और उसके साथ साथ रेवेन्यू भी प्रोवाइड करेगा। आज हम एक full service stock broker Globe Capital के Trading app के बारे में बात करेंगे। इनफैक्ट पूरा डेमोन्स्ट्रेशन, पूरा रिव्यू करेंगे, सारी सारी फीचर्स जो हैं इसकी सबको खंगालने की कोशिश करेंगे, देखेंगे ट्रेडर के लिए क्या है, इन्वेस्टर के लिए क्या है, आपके लिए क्या है। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, globe capital की ऐप में लॉगिन करने के लिए ऑब्वियसली आपको एक लॉगिन आईडी चाहिए। password मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे and that's pretty much it. इसके अलावा आपको चाहिए होगा एक date of birth या PAN card. इनमें से कोई भी डिटेल आपने शुरुआत में ऑथेंटिकेशन के टाइम पे डाली होगी। ये अगर आप इनके क्लाइंट हैं उन्हीं के लिए लॉगिन है, गेस्ट लॉगिन एप्लीकेशन में नहीं है, तो make sure you do that. आप अकाउंट खोल सकते हैं, उसके बाद you can do this. तो लॉगिन करते ही दोस्तों आप पहुंचेंगे watch list. This is your home page. इस एप्लीकेशन का होम पेज पे ही आपको वॉच लिस्ट मिलती है। अब वॉच लिस्ट में कुछ स्टॉक्स आपके पास यहाँ पे पड़े हैं, कुछ स्टॉक्स आप खुद से डाल सकते हैं। ऐसी छः वॉच लिस्ट यहाँ पे देखिए आप, वॉच लिस्ट वन ऐसे ऐसे करके छः वॉच लिस्ट आप ऐड कर सकते हैं। वॉच लिस्ट को एडिट किया जा सकता है, आप बताएं कौन सी वॉच लिस्ट को ऐड कर, एडिट करना चाहते हैं। उसके बाद उसमें जाके आप स्टॉक्स को चेंज कर सकते हैं, स्टॉक्स को ऐड कर सकते हैं, नाम चेंज कर सकते हैं, whatever you want to do आप कर सकते हैं। Then कुछ प्री डिफाइंड वॉच लिस्ट भी होती हैं, ध्यान से देखेंगे अगर आप तो ये पहले से बनी हुई वॉच लिस्ट है। Nifty fifty, Sensex, bank Nifty, pharma, small hundred, ये सब बना हुआ है। आप अपने हिसाब से भी बना सकते हैं। If I just change, मुझे चेंज करना है वॉच लिस्ट तो मैं इस नाम चेंज करूँगा तो जो मैंने इस वॉच लिस्ट में स्टॉक्स ऐड कर रखे हैं वो आ जाएंगे। मेक श्योर कीजिएगा कि आपका इंटरनेट कनेक्शन स्टेबल रहे। अगर आपको एक स्टेबल यूजर एक्सपीरियंस चाहिए तो स्टेबल इंटरनेट कनेक्शन चाहिए, अदरवाइज दिक्कतें आ सकती हैं। एनीवे, वॉच लिस्ट वन में मैं वापस जाता हूँ तो अब मेरे सामने वो सारे स्टॉक्स हैं जिनमें मैं चाहूँ तो Trading कर सकता हूँ। मैं मॉनिटर करने के लिए रखा है मैंने इन स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट में। ऐड करना चाहूँ तो मैं इन्फोसिस का जैसे फॉर एग्जांपल स्टॉक ऐड करता हूँ, इन्फी का एन एस सी, ये मैं बैक करके यहाँ पे प्लस पे साइन किया, डन किया मैंने, तो अब ये पर्टिकुलर स्टॉक जो है मेरी वॉच लिस्ट में आ जाएगा। मैं यहाँ पे सर्च कर सकता हूँ, जी हाँ, इन्फी मेरे यहाँ पे देखिए वॉच लिस्ट में ऑलरेडी एडेड है। तो you can add and create the kind of watch list you want, that's not of a problem. Login जब आप करते हैं तो आप, जैसे आपको बताया कि आप एम पिन भी सेट कर सकते हो if you want to. आप फिंगर लॉक के हिसाब से या स्क्रीन लॉक के हिसाब से भी अपना लॉगिन क्रिएट कर सकते हैं। Nonetheless this is watch list for you. और इसमें भी अगर आपको वॉच लिस्ट में अपनी सॉर्टिंग करना हो तो आप सॉर्टिंग कर सकते हैं। अल्फ़ाबेटिकल लेवल पे स्टॉक्स लिस्ट हो जाएंगे, कितना परसेंटेज चेंज हुआ है उससे आ जाएंगे, लास्ट ट्रेडेड प्राइस से आ जाएंगे। तो रुपए चेंज और अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर से आप इसको सॉर्ट कर सकते हैं। अब बहुत हो गया, अब चले हैं मार्केट्स के ऊपर। Let's do some trading guys. आप देख सकते हैं कि Nifty, Sensex, bank Nifty, mid Nifty सब दिख गया मेरे को। अब मैं सी और इंडिसेस करता हूँ तो मेरे सामने बाकी के सारे इंडिसेस सामने आ जाएंगे। वापस जाता हूँ, मार्केट लाइव देख सकता हूँ, मार्केट मूवर्स देख सकता हूँ, टॉप गेनर्स, टॉप लूजर्स। ये इक्विटी का बाजार है दोस्तों। मार्केट लाइव आप सी ऑल जाके देखेंगे तो मार्केट लाइव में कौन सी न्यूज़ चल रही है वो देख सकते हैं। मार्केट मूवर्स में अगर आप जाना चाहें तो देख सकते हैं कि टॉप गेनर्स कौन से हैं, लूजर्स कौन से हैं, Most active by volume, most active by value, all time high, आज की तारीख में जो ऑल टाइम हाई चल रहा है, ऑल टाइम लो जो चल रहा है, अपर सर्किट कौन सा स्टॉक हिट किया, लोअर सर्किट कौन सा हिट किया, काफ़ी कुछ है। एक ट्रेडर के लिए काफ़ी कुछ है, एक इन्वेस्टर के लिए भी काफ़ी कुछ यहाँ से निकाला जा सकता है, लेकिन trader can make a lot of decisions from here, क्योंकि आपको 5000 स्टॉक्स देखने की जरूरत नहीं है। You can just quickly look at the specific stocks depending on कि किस बेस पे आप अपनी स्ट्रेटजी लेके चलते हैं, मार्केट को लॉन्ग लेके जा रहे हैं, शॉर्ट लेके जा रहे हैं, वॉल्यूम पे देखते हैं, वैल्यू पे देखते हैं, that's up to you guys. Then moving on, तो आपने कॉर्पोरेट एक्शंस अगर आप नज़र रखेंगे कॉर्पोरेट एक्शंस के ऊपर तो कौन सी कंपनी डिविडेंड कर रही है, रिजल्ट्स किसके आ रहे हैं, राइट इशू किसका आ रहा है, ये सब चीज़ें यहाँ पे आपको मिलेंगी। देन कॉर्पोरेट एक्शंस uh, के बाद आपको रिजल्ट्स का डेटा मिल जाएगा। Foreign and domestic institutional investors कहाँ पे जा रहे हैं पैसा लेके, सी ऑल करेंगे तो यहाँ पे आपको डेली, मंथली और ईयरली लेवल पे इनका करोड़ के बीच में टर्नओवर यहाँ पे दिख जाएगा। अब देखिए, ठीक है, स्टॉक देख लिया हमने, मार्केट देख लिया, why don't you just go ahead and buy a stock. मैं यहाँ पे लेट्स से एक स्टॉक पिक करता हूँ, मिंडा इंडस्ट्रीज़ है, बाय एंड सेल मेरे सामने ऑप्शन है। गुड पार्ट इस मैं पीयर कंपैरिजन कर सकता हूँ। पीयर कंपैरिजन में मेरे पास फंडामेंटल रेशियो एनालिसिस मैं कर सकता हूँ। यहाँ पे उसी सेक्टर की और कौन कौन सी कंपनीज अवेलेबल हैं, मेरे को खुद कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। इसी ऐप में मेरे को एक फीचर के दौर में बताया गया है कि आपके सामने देखिए एल टी पी दिख रहा है, P E ratio, P B ratio, आप बहुत सारी रेशियोज के साथ कर सकते हैं। Stand alone and consolidated level पे बोथ की पैरामीटर्स आप चेक कर सकते हैं। Now again at comparative analysis, देखिए मार्केट में जब आप किसी स्टॉक में पैसा लगाते हैं, मान लीजिए मैं आईटी सेक्टर में पैसा लगाना चाहता हूँ, लेकिन आईटी सेक्टर का कोई बूम आने वाला है या जो भी डायरेक्शन है, तो उस केस में आप देखना चाहेंगे कि बहुत सारी कंपनीज हैं, इसमें टी सी एस है, विप्रो है, इन्फोसिस है, ऐसे पचास कंपनीज और लिस्टेड होंगी, लेकिन उनको इकट्ठे कंपेयर करना आपके लिए डिफिकल्ट होगा क्योंकि आप एक एक करके करेंगे। लेकिन यहाँ पे आप पीयर कंपेरिजन कर सकते हैं। This is one good feature in this particular application because now I don't need to do it. मेरे को बहुत टाइम लग रहा था और मैं शायद ह्यूमन एरर्स होते हैं, गलतियाँ कर सकता हूँ, तो यहाँ पे वो चीज़ का स्कोप आउट हो गया है मार्केट कैप के बेस पे। आ, थोड़ा बहुत फिल्टरेशन अगर मेरे को मिल जाता है यहाँ पे कि मैं, मैं कह दूँ कि मैं स्क्रीनिंग करना चाहता हूँ, है ना, तो मैं मार्केट कैप पे स्क्रीनर लगा देता, सॉर्टिंग कर देता, तो वो चीज़ थोड़ी सी ऐड ऑन हो सकती है यहाँ पे। That is one thing that could have been done. Sales बता रहा है, नेट प्रॉफिट बता रहा है, परफॉर्मेंस लेवल पे टैप करता हूँ तो मेरे को ये बताएगा कि आ, पिछले एक महीने में क्या है, तीन महीने, छः महीने, पिछले कुछ पाँच साल तक का डेटा मेरे को यहाँ पे दिखा रहा है with colour coding heat map बना हुआ है मोर और लेस एक तरीके से, तो मेरे को यहाँ पे दिखेगा कि ये पर्टिकुलर स्टॉक का परसेंटेज चेंज नेगेटिव हुआ है, पॉजिटिव हुआ है। इंसान को कलर दिखता है सबसे ऊपर, it's a great indication, that's one good thing है। परफॉर्मेंस चेक कर लिया दोस्तों, की पैरामीटर चेक कर लिए, रेशियो चेक कर लिए, तो now I know whether this company is good enough और नहीं है, तो मैं यहाँ से ही टैप करके अपना स्टॉक चेंज कर सकता हूँ। मैं बॉश लिमिटेड के पास आ गया, अज्यूमिंग कि मेरे एनालिसिस के बेस पे Bosch limited is a better stock for my investment as compare to Minda Industries जो हम अभी ओरिजिनली देख रहे थे। तो पीयर कंपैरिजन मैंने कर लिया है दोस्तों, N S E and B S E में स्विचिंग कर सकता हूँ। यहाँ पे ये चार्ट आपको दिख रहा है, बेसिक चार्ट, टेक्निकल चार्ट भी होगा, इसके ऊपर जाएंगे अभी हम। Basic parameters at daily level आप देख सकते हैं, मार्केट क्लोज कैसे हुई है, अपर सर्किट लोअर सर्किट्स का कोई अलर्ट्स आया है, न्यूज़ आया है, अगेन कोई इवेंट्स हुए हैं, थोड़ा बहुत फंडामेंटल रेशियोज आपको यहाँ पे दिखेंगे।
उसके बेस पे अगर आप डिसाइड करना चाहें तो कर सकते हैं। देन मार्केट डेप्थ, कौन सा ऑर्डर चल रहा है, मार्केट आवर्स के बाद बना रहे हैं तो दैट्स वाई प्रोबेबली ये जीरो जीरो दिखा रहा है, अदरवाइज आपको top bids and top ask यहाँ पे दिखाई देंगी। एफ एंड ओ अगर है इसका, अगर अवेलेबल है तो वो एफ एंड ओ दिखाएगा। मैं यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगाता हूँ, थोड़ा सा रुकते हैं यहाँ पे। F and O is a different entity all together, ये थोड़ा बड़ा एनिमल है, एक अलग जानवर है ये। अ, यहाँ पे मुझे ऑप्शन चेन दिख रही है, option chain is mandatory for any application, लेकिन इसमें थोड़ा सा आप देखेंगे डेटा आपको जनरली ऑन द फेस नहीं दिखाई देगा, लेकिन यहाँ पे एक आइकन है आ, नीचे की तरफ एरो करता हुआ, तो वो आपको ओ आई ओपन इंटरेस्ट कितना है, वॉल्यूम दिखाएगा, call and put level both. यहाँ पे कुछ और पैरामीटर्स ऐड ऑन हो सकते थे, but this is also, uh, something that you can take a decision from. तो ये आपको ऑप्शन चेन दिख रही है, uh, A T M, I T M, O T M आपको स्ट्राइक प्राइस दिख रहे हैं। मैं एक्सपायरी डेट यहाँ पे चेंज कर सकता हूँ, अम, स्ट्राइक प्राइस के बेस पे शायद सॉर्टिंग भी कर पाऊँ। तो this is more less, uh, the option chain for me. Then news, मैं स्टॉक लेवल पे न्यूज़ चेक कर सकता हूँ, पिछली न्यूज़ कब आई थी वो बता रहा है मेरे को। फाइनेंशियल्स क्या हैं कंपनी के, इसकी रेशियोज, फंडामेंटल एनालिसिस, इन्वेस्टर्स आ जाओ यहाँ पे, आ जाओ थोड़ा जल्दी आ जाओ। इन्वेस्टर्स आपको देखना है income, EBITDA, net profit loss, EPS क्या है, की फाइनेंशियल रेशियोज यहाँ पे आपको बना के दिखा रहे हैं, आपको खुद से रेशियोज बनाने की जरूरत नहीं है, मैथमेटिक्स इन्होंने कर रखा है। अम, सी ऑल करेंगे आप यहाँ पे तो आपको की रेशियोज दिखाई दे रहा है, P N L profit and loss यहाँ पे दिखा रहा है, sale, profit, expense and everything. Balance sheet में लायबिलिटीज एंड एसेट्स का detail. Then you can get the look at the results, क्या रिजल्ट क्या है कंपनी के कंसोलिडेटेड लेवल पे। Um, आई कैन चेंज कि मैं पिछले कौन से साल के साथ कंपेयर करना चाहता हूँ, वो भी है। तो दीज आर गुड थिंग्स दोस्तों, ये अच्छी चीज़ें होती हैं जहाँ पे एक इन्वेस्टर को अपनी एक ऐप में ही सब कुछ दिखाई दे रहा है, अंडरस्टैंडिंग हो रही है कि कंपनी कहाँ खड़ी है, प्रॉफिट एंड लॉस पे, बैलेंस में, बैलेंस शीट में क्या एसेट्स हैं, अगर नुकसान पे है, लोन्स देने हैं तो कर्जा चुकाना है, ये सब चीज़ें देखिएगा। ये सब चीज़ें देखना अच्छी बात नहीं है, मैंडेटरी है, ज़रूरी है, इसके बिना किसी भी कंपनी में पैसा मत लगाना। तो nonetheless you can get all that details, uh, from here. मैं बंद करता हूँ ये सब, uh, फंडामेंटल्स देख लिए मैंने। शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देख सकते हैं कि प्रमोटर के पास कितना है, फॉरेन इन्वेस्टर्स के पास कितना है, डोमेस्टिक के पास कितना है, रिटेल के पास कितना है, ये सब आपके पास यहाँ पे मिल, मिल जाएगा। Um, they are also telling you कि चेंज कितना हुआ है क्वार्टरली लेवल पे, पिछले चार क्वार्टर्स का डेटा है ये। Um, that's also one thing that you can look at. So more or less this application is giving me a good understanding of, uh, fundamentals of the company. अब टेक्निकल्स में अगर मैं जाऊंगा तो मेरे सामने चार्ट खुल जाता है, कैंडल स्टिक खुला है, आपको कैंडल्स दिखाई दे रही होंगी, इन पे टैप कीजिए, उन्नीस तरह की चार्ट आपको मिलेंगी, आप चेंज कर सकते हैं, you can do that. Bar chart किया मैंने, लाइन चार्ट करेंगे थोड़ा सिंपल है, बिगिनर को आसानी से समझ में आएगा। माउंटेन चार्ट थोड़ा भर देगा। मैं वापस कैंडल चार्ट पे जाता हूँ, मेरे सामने टेक्निकल इंडिकेटर खुल जाते हैं। मैं लेट्स से मैं बोलिंजर बैंड लगाता हूँ तो ये भर जाएगा एक दूसरे से, एक बैंड ऊपर एक बैंड नीचे, साथ में बीच में एम ए सी डी आपको दिख रहा है। तो आप यहाँ पे थोड़ा बहुत डिसीजन ले सकते हैं। मल्टीपल इंडिकेटर्स यूज़ कीजिएगा before you actually take a decision, because एक इंडिकेटर के बेस पे डिसीजन लेना हानिकारक हो सकता है आपके फाइनेंशियल हेल्थ के लिए। Um, anyway, if I just want get out of it, मुझे इसको हटाना है तो मैं क्लियर ऑल कर दूंगा, तो मेरा जो ये, uh, टेक्निकल इंडिकेटर है हट जाएगा। मैं अलग-अलग लेवल के ड्राइंग टूल्स भी इस्तेमाल कर सकता हूँ if I want to. Um, yeah, so this is the chart, this is normal chart, generally किसी ऐप में होता है तो वैसा ही है, नो कुछ अलग डिफ्रेंसिएशन नहीं है। हाँ, चार्ट्स थोड़े ज़्यादा हैं, नंबर ऑफ चार्ट्स रादर, वहाँ पे मेरे को थोड़ा सा डिफ्रेंसिएशन लगा है। सो टेक्निकल लेवल पे is not that bad either. अब देखिए एनालिसिस कर लिया, चाहे फंडामेंटल किया चाहे टेक्निकल किया, अब मैं बाय करता हूँ, स्टॉक को बाय करना ज़रूरी है। तो लेट्स से अभी मेरे को ये 320 का स्टॉक गिरा हुआ है, दो परसेंट, दो, सवा दो परसेंट गिरा है, तेरह हज़ार सात सौ अठतीस, बहुत महंगा स्टॉक है। एग्जाम्पल के तौर पे लिया है, आप कोई मर्जी स्टॉक खरीदिए और ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है। मैं बाय एंड सेल कर सकता हूँ यहाँ पे टैप करके, डिलीवरी करूँ या इंट्रा डे। इंट्रा डे अभी मार्केट बंद हो चुका है तो मैं अभी वापस लेट से डिलीवरी करता हूँ। नॉर्मल लगाएंगे या स्टॉप लॉस, मैं स्टॉप लॉस लगाता हूँ। मार्केट ऑर्डर करेंगे या लिमिट, लिमिट ऑर्डर में आप खुद बता सकते हैं कौन से प्राइस पे आपको एंटर करना है। स्टॉप लॉस ट्रिगर प्राइस बताइए, आप, आपको आफ्टर मार्केट ऑर्डर लगाना है, आफ्टर मार्केट ऑर्डर भी लगा सकते हैं। फॉर सम रीज़न अब थोड़ा डिसेबल दिखाई दे रहा है। वैलिडिटी डे या आई ओ सी इमीडिएट और कैंसिल, बाय पे टैप करेंगे, कंफर्मेशन स्क्रीन आएगा, देखिए, और कंफर्मेशन स्क्रीन पे टैप करेंगे, ऑर्डर अभी मार्केट बंद है तो एग्जीक्यूट नहीं होएगा, लेकिन ए एम ओ लगाएंगे तो एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मैं आ गया हूँ यहाँ पे वॉच लिस्ट पे आ गया हूँ, मैं मार्केट्स में जाके घूम के आ चुका हूँ। डेरिवेटिव्स भी अगर देखना चाहूँ तो डेरिवेटिव्स के बारे में जैसे आपने इक्विटी में देखा वैसे ही डेरिवेटिव्स में है, ऑप्शन चेन हम देख चुके हैं। सिमिलरली करेंसी करना है आपको, कमोडिटी करना है आपको, तो ये सारे बाजार अलग खुले हैं, दुकानें लग रही हैं, जाके इस मॉल में से आप स्टॉक खरीद सकते हैं if you want to. Orders में आपको दिख जाएगा कि कौन कौन सा ऑर्डर आपने लगाया है। ये मैंने ऑर्डर लगा रखे हैं अलग अलग लेवल के, यहाँ पे डिपेंडिंग कि मैं कौन से स्टॉक में ऑर्डर लगाना चाहता हूँ। ये थोड़े कैंसिल्ड हैं, थोड़े रिजेक्टेड हैं, ये डेमोन्स्ट्रेशन पर्पज़ के लिए हैं, लेकिन जनरली आप अपने पेंडिंग ऑर्डर भी दिखाएंगे आपको, ये कैंसिल ऑर्डर भी दिखाएंगे। जिस हिसाब से आपका पोर्टफोलियो बनेगा, आपका पोर्टफोलियो यहाँ पे आएगा, आपकी होल्डिंग्स दिखाएगा, तो आपको यहाँ पे आपका पोर्टफोलियो दिखाई देगा, कौन कौन से स्टॉक्स आपके पोर्टफोलियो में हैं, सब कुछ है, आपकी पोजीशन क्या है, प्रॉफिटेबल है, नुकसान में है, क्या है, सब कुछ यहाँ पे है। इंट्राडे मारेंगे तो पोजीशंस यहाँ पे दिखाई देंगी, टुडे का डेरिवेटिव करेंगे तो इंट्राडे करेंगे यहाँ पे, डेरिवेटिव करेंगे यहाँ पे। Then this is pretty much it. उसके बाद आएंगे रिसर्च पे। Full-service broker है दोस्तों, Full-service broker है, रिसर्च मिलेगा। तो रिसर्च में भी यहाँ पे इन्होंने अलग अलग क्लासें लगा रखी हैं। फंडामेंटल चाहिए, टेक्निकल, इक्विटी में चाहिए, डेरिवेटिव में, करेंसी में, कमोडिटी में, ये चारों क्लासेस आपको मिलती हैं। फॉर एग्जांपल मैं इंटरडे में जाता हूँ तो यहाँ पे मुझे आज दी गई थी कि, अम, एक्साइड इंडिया का सेल करना है, शॉर्टिंग करने के लिए बात हो रही थी, दावत को बाय करने के लिए थे, वॉक फार्मा बाय कर लीजिए, ये सब है। डिपेंडिंग इसका डेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा दोस्तों। साथ में आपको स्टॉप लॉस और टारगेट प्राइस मिलेगा, कहाँ पे एंटर करना है, परसेंटेज कितना मिलेगा। साथ में ये ध्यान दीजिएगा कि आपको इसको बार बार चेक करना है क्योंकि ये रिवाइज करते हैं अपनी टिप्स को, चेंज करेंगे अपनी टिप्स को। तो इससे क्या होएगा कि आप अवेयर रहेंगे कि अगर फंडामेंटल एनालिसिस या टेक्निकल एनालिसिस के बेस पे थोड़ा ऊपर नीचे हुआ है तो ये बता रहे हैं आपको, आपको भी देखना है आके, ताकि आप अपना जो पोजीशन है उस हिसाब से चेंज कर सकें। डेरिवेटिव्स में भी वैसा रहेगा, करेंसी कमोडिटी में भी वैसा रहेगा। तो अब मैं आता हूँ मेन्यू पे। मेन्यू पे देखिए मार्जिन, फंड्स, ब्ला ब्ला ब्ला, काफ़ी सारे ऑप्शन है मेरे पास। मैं मार्जिन पे जाता हूँ तो मेरे को फंड ऐड मेरे को बताएगा कि मेरा आज की तारीख में मार्जिन का क्या सीन है। मैं फंड ऐड करना चाहता हूँ, लेट्स से दस हज़ार प्रोसीड पे टैप किया, मेरे पास यूपीआई है, नेट बैंकिंग है, नेफ्ट कर सकता हूँ। ऐड पे टैप करूँगा तो मेरे को ये ले जाएगा। यहाँ पे मुझे अपना यूपीआई आईडी डालना पड़ेगा डेफिनेटली। तो इट्स प्रीटी स्मूथ, पैसा डालना भी ज़्यादा मुश्किल है नहीं। सिमिलरली अगर आप फंड्स पे टैप करते हैं तो विड्रॉ फंड्स पे टैप करना चाहें तो आप बता सकते हैं कि विड्रॉएबल सात सौ उनतालीस रुपये दिखा रहा है मेरे को अभी। तो मैं अगर मान लो कि पाँच सौ रुपये यहाँ पे विड्रॉ करता हूँ तो प्रोसीड पे टैप करूँगा तो पैसे विड्रॉल में चले जाएंगे कंफर्मेशन के बाद। इसके अलावा दोस्तों ट्रांजैक्शन हिस्ट्री था, जो भी ट्रांजैक्शन आपने की हैं वो आपके सामने आ जाएंगी। आप यहाँ पे डेट भी चेंज कर सकते हैं if you want to. So that's funds for you. Minimum funds आपको सौ रुपया डालना है, उससे कम होगा नहीं। अब सौ से कम का शेयर बाय भी क्यों करेंगे, एक्चुअली सौ भी क्या है, depending on how you look at it, उस हिसाब से आप अपना फंड्स देखिए। फिर आपको रिपोर्ट्स मिलेंगी, ledger, portfolio, holdings, realise P N L, unrealise P N L, tax report, transaction statement, contract note, सौदा बिल। तो उस हिसाब से आप अपनी रिपोर्ट्स भी चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ से भी मैं आके चेंज कर सकता हूँ, क्रॉस इट बैक, रिपोर्ट्स हो गया, मार्केट में न्यूज़ क्या चल रही हैं, रिजल्ट्स क्या हैं, ब्लॉक डील्स, इक्विटी, ये सब कुछ है, कमेंट्री क्या है मार्केट की, कमेंट्री ये लगातार चलती है फॉर दैट मैटर, तो आप इसको बार बार रिफ्रेश करके चेकआउट कर सकते हैं। देन प्लेजिंग अगर आप करना चाहें तो प्लेज कर सकते हैं। सपोर्ट को रीच आउट करना है तो सपोर्ट, तो आपको फ़ोन करना है, ईमेल करना है, रेफर अ फ्रेंड करना है, ये सारा वेब पेज खुल गया है। अपनी प्रोफाइल में चेंजेस करना है वो चेकआउट कर सकते हैं। देन सेटिंग्स कुछ करना चाहें, इसमें password चेंज किया एंड ऑल दैट। दोस्तों एप्लीकेशन डेफिनेटली user-friendly है, नेविगेशन करना आसान है। डिपेंडिंग ऑन इंटरनेट स्पीड आपको देखना होगा कि आपका एप्लीकेशन का लोड टाइम कैसा है। That is one thing that you need to take care of. Then that's pretty much it. Home page पे आके खुद आप चेकआउट कर सकते हैं। फंडामेंटली भी ठीक है, टेक्निकली भी ऐप ठीक है, स्पीड लेवल पे भी जैसे आपको बताया इंटरनेट स्पीड आपको चेकआउट करना पड़ेगा। From number of feature perspective, data perspective, comparison perspective, that's the one feature पर वन जो सबसे अच्छी फीचर जो इसमें लगी, जो अलग फीचर लगी वो ये है कि पीयर कंपैरिजन मेरे लिए कितना आसान हो गया। मेरे को आ, खुद जाके अलग अलग स्टॉक्स को वॉच लिस्ट में ऐड करके, वो भी वहाँ पे भी मुश्किल है, मेरे को यहाँ पे रेशियो लेवल का फंडामेंटल एनालिसिस बता रहा है। तो जो लोग इन्वेस्ट करना चाहते हैं, फंडामेंटली स्टॉक्स को एनालाइज करना चाहते हैं, वो इस फीचर को चेकआउट जरूर करें। तो दिस इज़ globe capital का mobile app review for you. Hopefully ये डिटेल डेमोन्स्ट्रेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर आप चाहें तो लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, थोड़ी और डिटेल्स वहाँ पे मिल जाएंगी। आ, कोई और एप्लीकेशन का अगर आपको रिव्यू चाहिए, डेमो चाहिए, वॉक थ्रू चाहिए, उसके बारे में जानना है तो कमेंट सेक्शन में बताइए। globe capital का रिव्यू आपने किया है, यूज़ आपने किया है, अगर, अगर आप इनके क्लाइंट रहे हैं तो उस केस में अपना एक्सपीरियंस भी बताइए, वो भी अच्छी बात है। आप थोड़ा बताएंगे तो बाकी लोगों को भी समझ में आएगा कि आपका एक्सपीरियंस कैसे रहा, क्योंकि बहुत प्रैक्टिकल बात हो जाती है, ये हम हर रिव्यू में कहते हैं। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, अगली वीडियो में जल्दी मिलेंगे। इसको देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बाय बाय।